सेप शॉप में एक बड़ा सवाल, जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, अगर मैं मान के चलिए गोल्ड हूँ, और मुझे रेंक इंकम लेना है, तो मुझे कैसे रेंक इंकम मिलेगा, भाई अगर मान के चलिए मैं सिल्वर हूँ, या फिर ब्रॉंच हूँ, या फिर डाइमं कि गोल्ड हूँ, मुझे इंकम कैसे मिलेगा रेंक वाला, तो हे गाईस, दिस इस दैवानन सेरे, वेलकम बैक टू मैं यूडिव चैनल, दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, कि जो आल्रेडी लेवल अचीप कर चुके हैं, मैचिंग इंकम से, यानि कि जो अल्रेडी सिल्वर हैं, या फिर डाइमंड है, या फिर डबल डाइमंड है, या फिर वीनस है, या फिर मरकरी है, चाहे वो क्राउं है, तो उन्हें लेबल इंकम कैसे मिलेगा, तो दोस्तो अगर आप यह जानना चाहते हैं, कि भाई कैसे मिलेगा, तो मैं आज आज आप लोगों को इस वीडियो के अंदर clear करने वाला हूँ की आप लोगों को rank income कैसे मिलने वाला है तो दोस्तो हमारे इस वीडियो आज तक बने रहे हैं और अगर आप चैनल में देजान को सस्क्राइब करें और भी लाइक इनको भी जोड़ दबाएं दोस्तो हमारे इंस है तो भी मिलेगा double diamond है तो भी मिलेगा अगर आप कोई भी लेबल अल्रेडी अचीब कर चुके हैं फिर भी आप लोगों को rank वाला जो income है वो आप लोगों को जरूर मिलेगा इसमें आप लोगों को घबरानी के हो सकता नहीं है आप लोग बिल्कुल बे टेंसन ना ले मैं आज आप लोगों को यहां पर क्लियर करने वाला हूं बहुत ही आसान सब्दों में और यह जो वीडियो है ज्यादा लंबा नहीं होने वाला है बहुत छोटा ही वीडियो है और इसमें आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि आप लोगों को rank income कैसे मिलेगा मान के चलिए राइट में 10 सेल लाते हैं और परतियक सेल 200 बीवी से यानि कि अगर आप 20 का टीम बनाते हैं और आप ब्रांच बनते हैं न्यू तरीके साब का ओल्रेडी तो भाई यहां पर गोल्ड आप बनी चुके हैं लेकिन नया से अगर आपके टीम में 20 सेल आता है 200 बीवी से तो आप गोलड हैं और जब गोल्ड है और आपका जो टीम हैं लेफ्ट में 125 का है राइट में 125 का है और जब फिर से आपने 10-10 लोगों को जोईन कराय तो आपका टीम कितना बन गया लेफ्ट में 135 उड में 123 तो एक 45 तो टो राइट का मेचिक में उसमें आपका जो matching income मिलेगा वो कितना मिलेगा 10,000 रुपिया और जो rank वाला income है क्योंकि आपने already rank 1 भी achieve कर लिया है company के हिजाब से तो आप लोगों को rank वाला जो income है वो यहाँ पर company आपका जो average निकालेगी या फिर turnover जो निकलता है उसके बाद जो amount आपको मिलने वाला है वो करीब 5,000 के आसपस या फिर 5,999 रुपिया जो company मैंने बताया था वीडियो में जो calculation निकाली है उसके हिसाब साप लोगों को 5,999 रुपिया या फिर 5,999 रुपिया आप लोगों को मिलेगा तो अब आप लोग यहाँ पर calculation बना सकते हैं calculation लगा सकते हैं कि जब आप already gold हैं तो matching income आप लोगों को मिला 10,000 रुपिया left में 10, right में 10 और उसका matching मिला 10,000 रुपिया और जब आपने rank 1 achieve किया तो उसका पैसे आप लोगों को मिला 5,999 रुपिया तो total amount जो होता है आप लोगों का 15,999 रुपिया तो इसी तरीके से आप लोग calculation लगा सकते हैं कि अगर आप diamond भी है तो भी मिलेगा mercury है तो भी मिलेगा crown ambassador है तो भी आप लोगों को income यहाँ पे मिलने वाला है rank वाला और यहाँ पे कोई भी ऐसा condition नहीं लगाया गिया है कि आप लोग जब resale product खरे देंगे तो ही मिलेगा ऐसा कुछ भी नहीं है जहाए वो sale first sale से आए या resale से आए matter नहीं करता है बस आप लोगों को level income, reward income जरूर मिलेगा, जरूर मिलेगा और जरूर मिलेगा तो दोस्तो यह वीडियो हमारा यहीं तक था और मुझे ऐसा लगता है कि इतना बड़ा खुसकबरी सुन के आप लोगों को बहुत ही अच्छा लग रहा होगा और मुझे ऐसा लगता है कि यह वीडियो कियर